हाय फ्रेंड्स, आज हम अपने किचन में बनाएंगे crispy chicken wings. यहाँ हम सबसे पहले chicken wings ले लेंगे। इनको अभी हमने वॉश नहीं किया। इसमें हम वन टेबलस्पून नमक डालेंगे, टू टेबलस्पून सिरका डालेंगे। इसमें पानी डालकर इसको फुल पानी से डिप कर देंगे। विंग्स को हम आधे घंटे तक इसमें डिप रखेंगे। ये देखिए, हमने चिकन को अच्छी तरह वॉश करके अच्छी तरह ड्राई कर लिया। इसमें हम हाफ़ टेबल स्पून नमक डालेंगे, हाफ़ टेबल स्पून काली मिर्च डालेंगे, वन फोर्थ टेबल स्पून लाल मिर्च डालेंगे, वन पिंच हल्दी, हाफ़ टेबल स्पून अदरक पाउडर, हाफ़ टेबल स्पून लहसुन पाउडर डालेंगे। साथ ही इसमें एक नींबू का रस डाल देंगे। One and half tablespoon chilli sauce डालेंगे और one and half tablespoon soya sauce डालेंगे और हाफ़ टेबल स्पून कुटी लाल मिर्च डाल देंगे। इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। इसको हमने अच्छी तरह मिक्स कर लिया। अब हम इसको ओवरनाइट के लिए मैरिनेट करके रख देंगे। अब हम दो कप मैदा ले लेंगे। इसमें वन टेबलस्पून काली मिर्च डालेंगे, वन टेबलस्पून नमक डालेंगे और वन टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर डालेंगे। इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। अब हम एक बाउल में चिल्ड वाटर ले लेंगे। विंग्स को हम पहले मैदे में अच्छी तरह कोटिंग करेंगे इसकी, फिर इसको पानी में डालेंगे, फिर दोबारा से इसकी मैदे की कोटिंग करेंगे अच्छी तरह से। इस तरह हम सबको अच्छी तरह कोटिंग कर लेंगे। हमने सबकी अच्छे से कोटिंग कर ली है। ये देखें कितने अच्छे क्रंच आए हैं। अब हम कढ़ाई ले लेंगे, इसमें हमने ऑयल डाल दिया। ऑयल हमारा गर्म हो गया है। अब हम इसमें विंग्स डाल देंगे और इसको लाइट ब्राउन होने तक हम फ्राई करेंगे मीडियम टू लो फ्लेम पर। एक साइड इसकी ब्राउन हो गया, अब हम दूसरी साइड कर देंगे।
विंग्स हमारे फ्राई हो गए, अब हम इसको निकाल लेंगे। अब हम इसे डिश आउट कर लेंगे। विंग्स हमारे रेडी हैं। कितना अच्छा कलर आया इसका। देखें बाहर से कितने क्रंची और अंदर से कितने सॉफ्ट हैं। आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें।